असलाम लेकरो, मेरा अबीबर हमान गिए गए solar panel prices in Pakistan अगर आप अपने घर की छट के उपर कोछ solar system लगवाना चाहते हैं चाहिए वो पांच किलो वाट का solar system हो, दस किलो वाट का solar system हो, ऑल्गिड शिस्टम हो, ओफ ग्रीड सिस्टम हो, या हाइबरीड सिस्टम हो तो यह वीडियो आपके लिए जिल लोगों ने अभी तक चाहर सब्स्राइब नहीं किया सब्स्राइब कर लें और बैल अको क्लिक कर लें ताकि आपको solar related और technology related हार तरह की information मिलें और आप वीडियो को देखें और informed रहें ठीक है जी और ठगों से बच सकें आपको पता हो कि असल में चीज आपकी कितने की है उसकी intrinsic value कितनी है आपको पता होगा आई से 20-30 साल पीछे चले जाएं तो BCR जो था बड़ा महंगा होता था लेकिन आप वो 200-300 का भी नहीं बिखता पराने जो TV थे आई से 20-25 साल पहले वाले वो अगर आपने 50,000 का को TV खरीदा था आप वो बेचने जाएंगे तो वो 500 का भी नहीं बिखेगा मतलब यह कि जैसे जैसे नई technology आती है पुरानी technology obsolete होती जाती है और पुरानी technology की जो चीज़े होती है और सस्ती होती जाती है जो coastal area मारा जैने साहली समुंदर की पट्री है और इसके लावा और भी पंजाब और KPK की कुछ चेरिया था जहां 10-15 km पार आवर के साफ से हवा चलती है नीचे description में आपको windmill पर भी 4-5 वीडियोस मिल जाएंगे उसे लास भी देखें अब आज़ें जी solar panels पे solar panels पे डिफरेंट companies है पाकिस्तान के अंदर Chinese companies खास तोर पे जो solar panel बना रही है तो वो पाकिस्तान के अंदर आते है solar panel और बहुत ज़्यादा सस्ते हो गए है पिछले डेट दो सालों में डेट दो साल पहले 130 पे परवाड़ था और आज कितरा कम हो चुका है और मजीद कितरा कम होने वाला है वो इस वीडियो के बताया जाएगा solar की कीमट जो है एक बार फिर कम हो गई है आपने अच्छा किया बाइकॉट करके क्योंकि जो माफिया था माफिया ने बिसिकली कोशिजी होती है वो उनके पास पैसा होता है बेशमार पैसा होता है वो कभी गंदम खरीद के महगी कर देते हैं कभी वो चीनी स्टॉक कर लेत दोईया मेंगी कर देते हैं कभी वो प्लॉट्स को स्टॉक कर लेते हैं प्लॉट्स को मेंगा कर देते हैं और आम गरीब आदमी के लिए प्लॉट्स खरीदना दोईया खरीदना खाना खरीदना गोश्ट खरीदना हर चीज नमुम्किन मना देते हैं इसलिए मैं आपको कहत तरह था कि जल्दी ना करें और सबर से काम लें पिछले साल 130 रुपे वाट वाला गिरता गिरता 20-22 रुपे वाट तक आ गया था अब फिर कुछ लोगों ने रेट बनाने श्रुक किये थे 35-40 रुपे तर ले गये थे दोबारा फिर नीचे आ गये इस वट कैनेडियन का जो स 35 रुपे लेना है तो 26 रुपे पर वाट मिल सकता है अगर आपने लेना है तो नीचे comment बॉक्स वे आपने बताना है आप कौन से share से बात करें पिर जो Trina का single glass वाट वो भी 26 रुपे मिलेगा जिनको सिंगल ग्लास आपको मिलेगा 27 रपे पर वाट ये एक रेट के सोले पैनल है टियर वन कैटिकरी इसके 25 यह वरंटी सिंगल ग्लास के 25 साल वरंटी वाले यह होते हैं 12 साल इसकी वैसे वरंटी देते हैं पर वरंटी और 25 साल एफिशन्सी वरंटी होती है आगे आज़े जे का सिंगल ग्लास यह भी आपको 26 रपे या कुछ लोग 25 रपे पर वाट के साफ से देंगे आगे नेक्स्ट इस कैनली इन टॉपकोर्न कैनली इन टॉपकोर्न 2014 में सबसे ज़्यादा पापुलर जो है न सोलर पैनल है यह 585 वाट के अंदर आता है डबल क्लास में यानि बाइफिशल में दोनों साइट से बीजली पैदा करता है फ्रेंट साइट से भी और नीचे वाटी साइट से भी छट की उपरवाई साइट पे अगर आप वाइट कलर का पेंट करवा रहते हैं वाइट कलर की जियारत वाइट मार्मल लगा दे तो सूरेट की रोशनी रिफ्लाक्ट हो के दूसरी साइट से भी बिजली पैदा करेगी कैनेटियन टॉपकॉन तीसर पे पर वाट आपको मिलेगा तीसर पे पचास पे से लोंजी हाइबो 6 मिलेगा 28 पर वाट लोंजी हाइबो 7 मिलेगा आपको 29 रुपीज पर वाट जे का बाइप फिच्टर डबल कास आपको मिलेगा 29 रुपर वाट ये प्राइसिस की नहीं हो सकते हैं अगले 10 दिनों में 15 दिनों में अगर आपने बाइकोर्ट जारी रखा तो रेट्स तुमारा 20-22 रुपे तक आजेंगे ठीक है वैसे भी अगर आप चाइना से माल इंपोर्ट करते हैं तो वहाँ 8 सेंट का पर वाट है 8 सेंट को अगर आप 280 से में मल्टिप्लाय करें तो 22 रुपे रेट निकलता है कराची पोर्ट तक पोईटे पोईटे ज्यादा से ज्यादा एक रुपे उसका कराया लगता है शिप का चुकि एक शिप के उपर हजारों के साथ से कंटेनर लोड होते हैं और पर वाट एक रुपेया या आदा रुपेया आपका रुपेया आपका न वह चार्जिद होंगे